मैं हूँ आयुश्मौ और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट शारु खान और अनुश्का शर्म स्टारल फिल्म जब हैरी मेट सेजल आज रिलीज हो चुकी है माना जा रहा है कि किंखान जबर्दस्त वापसी का मन बना चुके है और उनकी फिल्म जब हैरी मैट सेजल को लेकर लोगों के बीच जबरदस्त क्रेज है खबर तो यहां तक है कि फिल्म की कामियाबी को लेकर दो सो पच्चिस करोर रुपे तक का सट्टा लगाया जा चुका है कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक फिल्म को खाड़ी देशों में बंप और ओपनिंग मिली है कुछ जगाओं पर तो फिल्म के टिकेट पच्चिस सो रुपे तक में बिक रहे हैं और लोग यह टिकेट खरीद भी रहे हैं जब हैरी मैच सेजल शारु के करियर के लिए काफी महत्वपूर्ट साबित होगी शारु की पिछली फिल्मों ने बॉक्स ओफिस पर ठीक ठाक कमाई तो कर ली थी लेकिन शारु छाप छोड़ने में नाकाम रहे थे ऐसे में शारु की वापसी का दारोमदार हैरी और सेजल के कंदों पर ही टिका है फिलाल माना जारा है कि जब हैरी मैच सेजल को 15 से 20 करोड की ओपनिंग मिल सकती है और वीकेंड तक फिल्म 50 से 75 करोड रुपे का कारोबार कर सकती है लेकिन जिस तरह का रिस्पॉंस फिल्म को खारी देशों में मिल रहा है उससे देख कर लगता है कि फिल्म कुल मिला कर 200 करोड रुपे से ज़ादा का कारोबार कर सकती है फिल्म 200 करोड के आज पास भी रहती है तो फिल्म सूपर हिट कहलाएगी जिस तरह की ओपनिंग फिल्म को इंटरनाशनल मार्केट में मिली है उससे ये आकड़ा छूना संभव लगता है अब देखना होगा कि फिल्म शारुक अनुश्का के फैंस को कितना प्रभावित करती है फिलाल इस वीडियो में इतना ही टेलिविजन और बॉलिवुट की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहे है फिल्मी बीट